नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अमित यादव आपके अपने चैनल Ghar Per Pathsala दोस्तों स्वागत करता हूं। Haryana police के अंदर आपका सब इंस्पेक्टर का आपका एग्ज़ाम हुआ था। दोनों आपके एग्ज़ाम हो चुके हैं, फीमेल का भी और मेल का भी। जो अब की बार पैटर्न था एग्ज़ाम का, पिछली बार के पैटर्न से आसान था, यानी कि पिछली बार का जैसा आपका पेपर हुआ था उससे दस परसेंट, बीस परसेंट या किसी को तीस परसेंट भी लग रहा हो, यानी कि उससे कुछ ना कुछ आसान पेपर था। हम इसको बिल्कुल आसान भी नहीं बोल रहे हैं कि बिल्कुल ही, क्योंकि इसके अंदर कुछ क्वेश्चन जो कन्फ्यूज़न वाले हैं वो जब आंसर की आएगी तभी पता चलेगा किसके ठीक हैं, तुक्के वाले के ठीक हैं या जिसने ज़्यादा दिमाग लगाया उसके ठीक है। और अब की बार ये पेपर है वो इस प्रकार के जो आपके क्वेश्चन आए हैं, बेतुके जो सवाल पूछे गए हैं उसके कारण भी चर्चा में रहा। आज तक न्यूज़ चैनल के ऊपर भी, मीडिया के अंदर भी ये रहा कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं, जो एक ग्रेजुएशन लेवल की एक परीक्षा है। बहुत सारे कैंडिडेट इसके फेवर में भी हैं कि उन्होंने कहाँ से लादेन का क्वेश्चन थोड़ी ना पूछा है, उन्होंने तो मंत्रिमंडल से जो मंत्री के क्वेश्चन है वो पूछे हैं। अगर मंत्री से यही पूछना है कि इसके फादर एक्सपायर हो गए हैं, वो मंत्री रांडा है या किस कितने उसके बच्चे हैं, तो फिर इतनी मोटी जो किताबें जो सिलेबस दे रखा है तो फिर एचएससी ने क्यों दे रखा है, फिर उन मोटी किताबों को पढ़ने का क्या फ़ायदा। दूसरी बात है, एग्ज़ाम जो आपका कंडक्ट हुए लगभग ये मान के चलिए आज तीस तारीख आज हो गई है, तो अभी तक आंसर की एचएससी ने क्यों नहीं डाली है? क्योंकि अगर हम फीमेल कांस्टेबल की बात करें तो उनकी आंसर की दो से तीन दिन के अंदर वहाँ पे आ गई थी, तो एचएससी इसके आंसर की क्यों नहीं डाल रहा है? जबकि एचएससी चेयरमैन भूपाल सिंह खदरी खुद बता रहे हैं कि दस अक्टूबर तक हम इसका रिजल्ट निकाल के दस अक्टूबर से हम इसके फिजिकल स्टार्ट कर देंगे। एक से दो दिन पहले उन्होंने अखबार का न्यूज़पेपर उन्होंने हेडलाइन में या उनको रिपोर्ट में उन्होंने बोला है। तो क्या पेपर कैंसिल भी हो सकता है? देखो, हम ना तो हमारे पास में कोई प्रूफ है कि पेपर कैंसिल होगा या दोबारा से होगा। मेरे हिसाब से पेपर कैंसिल होने की जो अगर मैं मानूं कितने परसेंट चांसेस हैं तो एक परसेंट से भी कम है, ठीक है ना। और बाकी यो हरियाणा है, कुछ भी हो सकता है, आप सभी को पता है। लेकिन आंसर की अगर एचएससी जारी करेगा इसका रिजल्ट दस तारीख से पहले पहले, तो ये लगा लो कि आज या कल में आपकी आंसर की एचएससी को डालनी होगी, क्योंकि दो से तीन दिन तो फिर उनको जिनको दिक्कत होगी या आपत्ति होगी क्वेश्चन के ऊपर, उनको भी तो टाइम मिलेगा दो से तीन दिन का। उसके बाद में फिर इनको रिजल्ट भी निकालना अगर दस तारीख से उनके फिजिकल स्टार्ट होंगे तो, ठीक है। दूसरी बातें हैं कि जो सोशल क्राइटेरिया के आपके नंबर हैं, जिनके फादर एक्सपायर हो गए हैं या जिनके घर पे कोई सरकारी नौकरी नहीं है, ये नंबर आपके कब जुड़ते हैं या पोस्ट ग्रेजुएशन है, पोस्ट ग्रेजुएशन का मैं मैट्रिक्स के बाद में टॉपिक लूँगा। उनके नंबर कब जुड़ते हैं, पहले तो मैं उन कैंडिडेट को बता देता हूँ। बहुत सारे कैंडिडेट कमेंट करते हैं कि मेरे पैंसठ क्वेश्चन ठीक हैं, मैं बी सी ए से बिलोंग करता हूँ, एस सी से बिलोंग करता हूँ और मेरे पाँच नंबर बिना नौकरी वाले हैं। तो वो उनको मैं पहले बता देता हूँ, ये जो पाँच नंबर हैं सोशल क्राइटेरिया के, ये आपके दस नंबर हैं, ये आपके फिजिकल से पहले नहीं जुड़ेंगे। जो अब जो आपको पीएचडी के लिए बुलाया जाएगा सात गुना कैंडिडेट को, जितनी आपकी वैकेंसी है, टोटल चार सौ वैकेंसी है, तो सात गुना कैंडिडेट को बुलाएंगे, सात सौ के अट्ठाईस यानी कि अट्ठाईस सौ कैंडिडेट को वहाँ पे बुलाया जाएगा। जितनी आपकी कैटेगरी वाइज वैकेंसी है उसके हिसाब से सात गुना कैंडिडेट को वहाँ पे फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। और जो ये रिजल्ट आएगा फिजिकल के लिए बुलाने का, वो आपके केवल रिटन एग्ज़ाम में आपके कितने क्वेश्चन वहाँ पे ठीक हैं, आपके पैंसठ क्वेश्चन ठीक हैं, साठ हैं, सत्तर हैं, बहत्तर हैं, कितने भी क्वेश्चन आपके ठीक हैं, वो केवल इनके क्वेश्चन के ऊपर आपका बुलाया जाएगा, ना कि आपके सोशल क्राइटेरिया के नंबर जोड़ करके। जो सोशल क्राइटेरिया के नंबर हैं वो आपके फाइनल रिजल्ट के अंदर जुड़ेंगे। जब आप फिजिकल आप क्लियर कर दोगे, उसके बाद में जब आपके डॉक्यूमेंट चेक होंगे तभी तो उनको पता चलेगा आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन हो चुकी है या आपका जो प्रमाण पत्र आपने फॉर्म भरते समय लगाया था वो ठीक है या नहीं है, वो तभी तो जांचेंगे, उसके बाद में ही आपके नंबर जुड़ते हैं। तो ये आप मन से निकाल दे। बहुत सारे कैंडिडेट ये सोच रहे हैं कि मेरे पहले ही मान के चलो किसके साठ क्वेश्चन ठीक हैं और उसके दस नंबर बाद में है, तो वो ये सोच रहा है कि साठ और सत्तर यहाँ पे मेरे इतने हो जाएंगे। दूसरी बात है, आपका एग्ज़ाम तो केवल अस्सी नंबर का ही कंडक्ट हुआ है, तो एक जो क्वेश्चन आपका पॉइंट एट का है, मान के चलिए कि इसके सत्तर क्वेश्चन है तो आठों सत्तू छप्पन, उसके छप्पन नंबर ही यहाँ पे बन रहे हैं। अगर उसके बाद में पाँच नंबर उसके और हैं तब जाके उसके इतने नंबर बन रहे हैं, इकसठ नंबर बन रहे हैं। तो इस प्रकार से है, जो आपकी जो मेरिट लगेगी ये क्वेश्चन के ऊपर लगेगी, उसके बाद में आप आपके जो सोशल क्राइटेरिया के नंबर जुड़ के फाइनल इसका रिजल्ट निकाला जाएगा। दूसरी बातें, किसी की अगर पोस्ट ग्रेजुएशन जिसने कर रखी है उसके नंबर जुड़ेंगे या नहीं जुड़ेंगे। एसआई के अंदर मैं बता देता हूं कि सब इंस्पेक्टर के अंदर इन्होंने दो से लगभग तीन से चार पोस्ट ग्रेजुएशन का इन्होंने दे रखा है। आपके पास में एलएलबी है, आपके पास में फोरेंसिक साइंस है, दो से तीन आप देख लेना, मैंने तो नोटिफिकेशन इसको ध्यान से पढ़ा नहीं है, लेकिन दो से तीन तो मेरे याद हैं कि फोरेंसिक आपकी साइंस और एलएलबी जिसने कर रखी है केवल उसको ही नंबर मिलेंगे पोस्ट ग्रेजुएशन के तीन तीन नंबर या चार नंबर जितने आपके, ठीक है ना। बाकी किसी ने एमए कर रखी है, बीएड कर रखी है, एमबीए कर रखी है, कुछ भी कर रखा हो उसको नंबर नहीं मिलेंगे। पोस्ट ग्रेजुएशन के नंबर आपको कांस्टेबल रैंक के अंदर मिलेंगे, यानी कि ट्वेल्थ बेस के ऊपर है, आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखी है तो सात नंबर उसके अंदर, आपके ग्रेजुएशन के चार नंबर हैं और पोस्ट ग्रेजुएशन के सात नंबर हैं, तीन नंबर और हैं, वो कांस्टेबल रैंक में मिलती है। आपने एमए कर रखी है, एमएससी कर रखी है, उसके नंबर यहाँ पे सब इंस्पेक्टर के अंदर नहीं है।
आपने एलएलबी कर रखी है तो उसके अंदर आपको मिलेंगे, फोरेंसिक साइंस से आपने कर रखा तब मिलेंगे आपको। तो इस प्रकार से cut off की मैंने आपको वीडियो पहले ही बता दिया कि कितनी cut off के ऊपर लगने वाली है, क्योंकि इतनी वैकेंसी है नहीं कि हज़ारों में आपकी वैकेंसी है, बहुत सारे कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। गिन चुन के वैकेंसी है, 400 के आसपास आपकी वैकेंसी है, 2800 कैंडिडेट फिजिकल के लिए बुलाएंगे। दूसरी बातें मैं बता देता हूँ कि जनरल, ए डब्ल्यू एस और बी सी बी इनकी cut off बिल्कुल सेम ही रहेगी, पॉइंटों का फ़र्क रहेगा। और ये पहले भी जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है, हरियाणा से बिलोंग करता है, उनको पता भी है कि बी सी बी की ई डब्ल्यू एस और जनरल की cut off बहुत ही पास में ही जाती है, माइनर डिफरेंस होता है इनके अंदर। एस सी और बी सी ए की थोड़ी डिफरेंस होता है। तो जिनके अड़सठ से लेकर के अड़सठ से ऊपर नंबर, अड़सठ से ऊपर क्वेश्चन ठीक है, नंबर नहीं, जिनके एग्जाम में क्वेश्चन ठीक है अड़सठ से ऊपर, सत्तर, इकहत्तर, बहत्तर या अड़सठ से ऊपर हैं बी सी बी और आपके ई डब्ल्यू एस और जनरल के अंदर, तो फिजिकल की तैयारी कर सकता है। क्योंकि पिछली बार क्या हुआ था, 2800 के लगभग कैंडिडेट को बुलाया गया था फिजिकल के लिए, और जो फिजिकल मात्र क्वालिफाई कर पाए थे 2000 के आसपास कैंडिडेट क्वालिफाई कर पाए थे, दो हज़ार बाईस सौ के आसपास, यानी कि 600-700 कैंडिडेट से तो फिजिकल भी नहीं हुआ, रनिंग भी नहीं हुई। रनिंग आपकी कितनी है, ढाई किलोमीटर आपकी रनिंग है, बारह मिनट के अंदर आपको क्वालिफाई करना है, ठीक है। ये आपकी रनिंग है, उसका रनिंग का आपका कोई भी नंबर नहीं है, चाहे आप पूरा टाइम लें या आप दो मिनट के अंदर करें, आपका कुछ भी मैटर नहीं करता। एससी और बीसीए जिनके पैंसठ के आसपास क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं, तिरसठ, चौंसठ, पैंसठ के आसपास क्वेश्चन ठीक है, वो फिजिकल की तैयारी कर सकता है। अगर आपकी आंसर की आज या कल में आ जाएगी तो लगभग पाँच से छः दिन में आपका HSSC result निकाल देगा, वरना देखते हैं एचएससी इसके अंदर इसके बारे में क्या करता है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत और जय हरियाणा। और मेरी सभी से विनती है कि चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि कोई भी अपडेट आती है Haryana police, चाहे कांस्टेबल रैंक से हो या सब इंस्पेक्टर रैंक से हो, हम आपको ज़रूर अपडेट करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत और जय हरियाणा दोस्तों।